राध राधे कैसे है आप आशा करती हूं मैं ठाकोजी की किर पसे खुश होंगे सरस्तों घर मस्तों गे आपके घर के सभी बड़े विज़ोगों का आपके बेटी का राधे-राधे परणाम आज आपके एक्स्ट्रो आपके सलाकर आपके लिए रेकर आई है शेनी की कुछ ऐस जो शनी महाराज हैं उनकी कुडली में लगन में बैठे हैं या उनको अशूप परभाव दे रहे हैं या उनकी दशय चल रही है या ध्या चल रही है या किसी तरह की उनको दुश पर भाव मिल रहे हैं शनी महाराज की ग्रहों की वैजा से तो उनको क्या कुछ ऐसे करम के दाता है क्योंकि हमेशा हमें जब भी उचित परणाम दिखाते हैं और वह उचायों तक पहुंचाती हैं शाय जिसके लिए हमने कभी सोचा भी नहीं होता तो चलिए ऐसे कुछ खास उपाई जो आपको शनी की सारसत्ती धहिया या आप पर शनी की दशा चल रही है उनसे आपको रहत दिला सकें सबसे पहले करना क्या है आपको शनी वार के दिन और मंगल वार के दिन जी हां सब जानती ही होंगे कि कौक के ग्रहाओ पर तो उसमें भी आपको रहत मिलती है करना क्या है आपको शनी वार मंगल वार के दिन हनुमांजी की मंदी में जाको आपको उनको सिंदूर का चोला चड़ाना है और साथ ही साथ वहीं पर बैठ के आपको हनुमांच रिषा जी का पार्ट करना है संकर और हनुमान जी का पाट करके उसके बाद आपको हनुमान जी को बुंदी के लड्टू सबस्त्तों बाते चयाँ वगे घ्रेब को बाते हिए हो कुछ कोड़ी स 쿠काने के साथ करने वाले अपने से मित्तबूर है अब वाहर करना चाहिए जांते कि अपने करद बनाते हैं इस तरह की अपनी दिन चरे बनाती है तो आपको अवह्ष्ट का नहीं है ऑपको है आपको और इस जिन चायों तक आपको पहुंचा देंगे जिन उचायों के लिए शयद आपने सपने मेंढ़े और साथ हिसाथ आपको नयंतर अपना जब करना चाहिए पी प मानता है तो स razor क Ride पराधना करने चाहिए और शिव मंदिर में अगर आप जा सकते हैं तो शिव मंदिर में आप जाकर आपको शिवची जी के आगे एक दीपक अवश्य जगाना चाहिए जब यह दिशा की स्टार्ट हो जए तब से लेकर आपको कॉंटिन्यू आपको संध्या वक्त परदोशकार में आपको शिव मंदिर में जाके शिव लिंक के आगे आपको यह दीपक अवश्य जिगाना चाहिए उससे भी आपको शेनी दिशा में राहत मिलती है तो यह थी छो